Hello, welcome to HeadStart Computer. और आज PowerPoint में एक फ़ोटो एल्बम बनाने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं। उसके लिए पहले स्टार्ट बटन में क्लिक करना है, उसके बाद लिखना है पावर पी एन टी, उसके बाद एंटर मारना है, कोई स्पेस नहीं देना है, ठीक है। तो फ़ोटो एल्बम बनाने के लिए सबसे पहले क्या ज़रूरत है, फ़ोटोज़ की ज़रूरत होता है। तो फ़ोटो आपके कंप्यूटर में कहाँ पे है वो आपको पता होना चाहिए। तो पहले इंसर्ट टैब में क्लिक करना है, उसके बाद फ़ोटो एल्बम का जो ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देखिए दो पार्ट है, एक अपर पार्ट एक लोअर पार्ट। तो फ़ोटो एल्बम का लोअर पार्ट में क्लिक करना है, देन यहाँ पे न्यू फ़ोटो एल्बम का ऑप्शन मिलेगा, इसमें क्लिक कर देना है। देन एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, यहाँ पे देखिए insert picture from file disk, यहाँ पे क्लिक करना है। देन जहाँ पे पिक्चर है वहाँ पे चले जाना है। मैं 10 पिक्चर सिलेक्ट करने वाला हूँ, आप जितना चाहे उतना पिक्चर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं चला जाता हूँ जहाँ पे पिक्चर्स हैं, यहाँ से मैं दो पिक्चर ले लेता हूँ। पहले वाला पिक्चर के ऊपर एक बार क्लिक करेंगे, देन जितना भी पिक्चर आप सिलेक्ट करेंगे उसके लिए कंट्रोल को प्रेस करके रखना है और सिलेक्ट करना है। ओके, सिलेक्ट हो जाने के बाद इंसर्ट बटन में क्लिक करना है। ऐसे ही और भी पिक्चर को ऐड कर लेंगे। यहाँ पे देखिए कुछ बटन्स है, यहाँ पे जो है इसको बोलते हैं मूव अप बटन, ये जो है मूव डाउन बटन। पिक्चर को ऊपर नीचे करने के लिए ये दोनों बटन को यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये है रिमूव बटन, इसके लिए पता ही चल रहा है कोई पिक्चर अगर गलती से आ जाए और पसंद ना आए तो उसको रिमूव करने के लिए ये वाला बटन यूज़ होता है। उसके बाद ये जो है रोटेट बटन है, ये लेफ़्ट साइड में रोटेट होगा, ये राइट साइड में, ठीक है। ये जो है कॉन्ट्रास्ट अप, कॉन्ट्रास्ट डाउन, ये है ब्राइटनेस अप, ब्राइटनेस डाउन। अब यहाँ पे देखिए क्या है एल्बम लेआउट, इसके नीचे देखिए पिक्चर लेआउट है और यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन मेनू है, इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे देखिए बहुत सारा ऑप्शंस है, यहाँ से टू पिक्चर विथ टाइटल ले लेना है, ओके। उसके बाद देखिए फ्रेम शेप, ये क्या है रेक्टेंगल, तो इसमें से राउंडेड रेक्टेंगल ले लेते हैं, ठीक है। ये थीम्स बाद में सिलेक्ट करेंगे। अब क्या करना है, क्रिएट बटन में क्लिक कर देना है। देखिए फ़ोटो एल्बम तैयार हो गया।
तो यहाँ पे क्या होगा, ये पहला वाला स्लाइड है। फर्स्ट स्लाइड में क्या होगा, Photo Album का नाम होगा और आपने बनाया है तो इसलिए इस यहाँ पे आपका नाम होगा। ओके, उसके बाद दूसरा स्लाइड में देखेंगे क्या है, इसमें क्लिक करेंगे। करने के बाद देखिए यहाँ पे टू पिक्चर विथ टाइटल, जो पिक्चर लेआउट में हम सिलेक्ट किए थे वो वाला। और देखिए राउंडेड रेक्टेंगल जो है, यहाँ पर पिक्चर को देखिए अच्छे से राउंडेड रेक्टेंगल है, ठीक है। हर एक स्लाइड में देखिए अलग-अलग पिक्चर, दो दो करके पिक्चर आ गया है। ओके, तो अब क्या करना है, अब यहाँ पे टाइटल देना है, ठीक है, अच्छा सा टाइटल देना है। तो मैं यहाँ पे एनिमल लिख देता हूँ, देन यहाँ पे birds, then flowers, then fruits, nature. Okay, अब थीम सिलेक्ट करना है। तो देखिए पहले डिज़ाइन में क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे देखिए बहुत सारा थीम्स है। ओके, इनमें से कुछ भी ले लेना है, जो अच्छा लगे वो चूज़ कर लेना है। ओके, तो मैं एक थीम के ऊपर क्लिक करके देखता हूँ, ये वाला थीम के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है। जब भी क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पे हर एक स्लाइड में वो वाला थीम अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। देखिए हर एक स्लाइड में वो वाला थीम अप्लाई हो गया है। अब अगर हर एक स्लाइड में अलग-अलग थीम अप्लाई करना है तो क्या करेंगे, उसके लिए पहले तो थीम चूज़ करना है, कौन सा वाला थीम देना है, तो उसके हिसाब से एक एक करके हर एक स्लाइड में अप्लाई करेंगे। तो वो कैसे करते हैं देख लेते हैं। तो पहला वाला स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे, अब चूज़ कर लेना है जो भी देना है। तो मैं ये वाला देना चाहता हूँ, उसके लिए राइट क्लिक करूँगा इसके ऊपर और यहाँ पे देखिए अप्लाई टू ऑल स्लाइड, नीचे देखिए अप्लाई टू सिलेक्टेड स्लाइड। तो ये वाला ध्यान रखना है, अप्लाई टू सिलेक्टेड स्लाइड के ऊपर क्लिक करना है। हो गया, देखिए सिर्फ ये वाला थीम चेंज हुआ है और कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। ओके, अब दो नंबर स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो थीम देना है उसके ऊपर जाके जो अच्छा लगे वो पसंद करके उसके बाद राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद apply to selected slide click कर देना है। देखिए वो भी चेंज हो गया। ऐसे करके फिर से तीन नंबर में जाएंगे, ठीक है, और चूज़ करेंगे जो अच्छा लगे उसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, करके अप्लाई टू सिलेक्टेड स्लाइड्स, ठीक है, सेम हर एक में करना है। ओके, हो गया। अब फिर से एक नंबर स्लाइड में चले आएंगे, देन बैकग्राउंड स्टाइल में क्लिक करेंगे। उसके बाद कोई भी अच्छा सा बैकग्राउंड चूज़ कर लेना है, ठीक है। सही में अच्छा सा बैकग्राउंड चूज़ करके दे देना है। ओके, अब क्या करना है, एनिमेशन देना है सबको। कैसे देना है उसके लिए एनिमेशन टैब में क्लिक करना है। उसके बाद कस्टम एनिमेशन में क्लिक करना है। उसके बाद जिसको एनिमेशन देना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करना है। तो मैं Photo Album जो टेक्स्ट है इसके ऊपर एनिमेशन देना चाहता हूँ, तो इसके लिए इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऐड इफेक्ट, इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ से देखिए entrance, emphasis, exit, motion path, तो एंट्रेंस में जाएंगे। उसके बाद मोर इफेक्ट में क्लिक करेंगे। देन कोई भी अच्छा सा चूज़ करके लेना है। मैं कोई भी ले लेता हूँ अभी के लिए, ठीक है। आप अच्छे से जो अच्छा लगे वो चूज़ करिएगा, ठीक है। तो उसके बाद जो अच्छा लगे उसके ऊपर क्लिक करने के बाद ओके बटन में क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए वन शो करेगा, मतलब इसके ऊपर एक एनिमेशन लग गया है, ठीक है। उसके बाद दूसरा टेक्स्ट में क्लिक करेंगे और सेम ऐड इफेक्ट करेंगे, एंट्रेंस में जाएंगे, मोर इफेक्ट्स और कोई भी अच्छा सा दे देंगे, ठीक है। देन ओके कर देंगे। ऐसे करके हर एक स्लाइड में सबको एनिमेशन दे देना है। ओके, तो मैं जल्दी से दे देता हूँ। हो गया। अब यहाँ पे ऑटोमेटिकली आफ्टर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे ऑन माउस क्लिक को ऑफ कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे टू सेकेंड कर देना है। देन अप्लाई टू ऑल में क्लिक कर देना है। अब हर एक स्लाइड में ट्रांजिशन देंगे, तो कैसे देंगे, तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा ट्रांजिशंस है, तो इन इनमें से एक एक करके एक एक स्लाइड में एक एक करके देना है। ओके, तो मैं दे देता हूँ, एक स्लाइड में दे दिया। उसके बाद दूसरा स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इसको दे देंगे, उसके बाद तीसरा, ऐसे करके सबको एक एक करके ट्रांजिशन दे देंगे, ठीक है।
हो गया। आप चाहे तो यहाँ पे ट्रांजिशन साउंड भी दे सकते हैं। देखिए बहुत सारा साउंड है, तो मैं कोई साउंड नहीं देने वाला हूँ। यहाँ पे ट्रांजिशन का स्पीड कम ज़्यादा करा जा सकता है। सब कुछ हो जाने के बाद प्ले करने के लिए स्लाइड शो के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद फ्रॉम बिगिनिंग के ऊपर क्लिक करना है। तो देखिए प्रेजेंटेशन चालू हो गया, ठीक है। और इसको बंद करने के लिए कीबोर्ड से एस्केप बटन दबाना है तो बंद हो जाएगा। और कीबोर्ड से चालू करने के लिए एक शॉर्टकट होता है, उसको बोलते हैं एफ फाइव। इसको प्रेस करने से फिर से चालू हो जाएगा, ठीक है। तो इसको एस्केप कर देता हूँ। आज के लिए इतना ही। कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपने मुझे इतना समय दिया, थैंक यू वेरी मच.